जहीं दोस्तों वेलकम टीन अनी स्कूल दोस्तों आज बात करते हैं इस समय के बहुत ही ज़्यादा पॉपलर और बहुत ही ज़्यादा जबरदस कोईन के बारे में बेबी डोग कोईन के बारे में यहाँ पर बात करेंगे अगले 2-3 week के अंदर baby dog coin का price कहां तक जा सकता इसके बारे में यहाँ पर आपको बताएंगे क्यों baby dog coin का price 200x तक भी बढ़ सकता आने वाले कुछ समय के अंदर इसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे कितना all over baby dog coin बढ़ने वाला है यानि total कितना profit आपको देने वाला है आपको आने वाले समय में loss भी दे सकता है या फिर दोस्तों ये एक जबरदस profit देने वाला coin इस सभी के बारे में पूरे के पूरे analysis के साथ में यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ आगे बारे से पहले एक चोड़ी से रिक्वेश्ट दिन दोस्ते ने बिते के चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरू कर लें और साथ उसके पास वाला बेलोडे रिप्रेस कर ले तागे डेले बेस पर लेटेस्ट क्रिप्टो करणसी इसका अपडेट देने के साथ साथ सिवा इनू बेवी डोग कोईन के शुई नू और बहुत सारे दूसरे क अपडेट डेले बेसिस पर यहाँ पर आपको मिलते रहें चलिए बेबी डोग कोईन के बारे में बात कर लेते हैं सबसे पहले तो बेबी डोग कोईन के बारे में आपको जान लेना ये बहुत जादा ज़रूरी है कि बेबी डोग कोईन आखिर कितना पुराना कोईन है क्या ह है 5 साल पुराना koin है क्या ये 1 साल पुराना koin है या फिर दोस्तों चंद कुछ महिने पुराना koin है तो दोस्तों क्या आपको बता दूं बेबी डो कोईन की एज इस समय पर जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं 7 महीने 5 दिन के आसपस है यानी दोस्तों बेबी डोग कोईन की एज अभी बेहद कम है यानि दोस्तो अभी अगर सीविनू की एज की बात करूं तो वो डेड़ साल के असपास हो चुकी है लेकिन दोस्तो बेबी डोग कोईन अभी बहुत चोटा है यानि दोस्तो लगबक 6-7 महिने पहले ही ये कोईन मार्केट में आया था ल दोस्तो बेबी डोग कोईन के होलडर्स की संख्या 1.205 मिलियन को क्रोस कर चुकी है 1.2 मिलियन को क्रोस कर चुकी है जिसका मतलब ये है कि सिविनू कोईन के होलडर्स की संख्या से भी ज्यादा इस समय पर बेबी डोग कोईन के होलडर्स की संख्या है अभी अगर टू मिलियन तक पहुँच चुकी है यानि दोस्तों लगबग 12 लाक लोग इस समय पर बेबी डोग कौाइन में इन्वेस्ट कर रखे हैं और दोस्तों समय कितना हुआ है सिबीनु कौाइन को हुआ है लगबग डेड़ साल बेबी डोग कौाइन को हुआ है ओनली सात महीने में आजकल ट्रेड कर रहे हैं रिसेंटली शेयर अनलिटिक सो दाट 1000 लार्जेस्ट वैलेट्स ओन दा बाइनस समार्ट चेन नाव ट्रेड बेबी डोग कौाइन लोट मोर ओफन दैन एट एच मेकिंग इन दा मोस्ट ट्रेडेबल टोकन अभी हाल फिलाल में ही जो अनलिट 600 किया गया उसके अकोर्डिंग 1000 से भी जादा जो बड़े वैलेट्स है बाइनस समार्ट चेन पर छोटे वैलेट्स के बारे में बात नहीं हो रही है जिनके दोस्तों वैलेट्स में मिलियंस में डोलर होते हैं मिलियंस में जिनके पास टोकन होते हैं दोस्तों यहाँ पर ज्यादा tradable token baby dog coin बन चुका है यानि दोस्तों सबसे ज्यादा लोग इस समय पर baby dog coin में trade कर रहे हैं Justin baby dog coin had flipped ETS to be the most traded token among the top 1000 BSC wallet यानि दोस्तों ETS को पचारते हुए सबसे ज्यादा trade किया जाने वाला token यहाँ पर baby dog coin बन चुका है वहीं पर दोस्तों अगर burning concept के बारे में बात की जाए देखें दोस्तों कोई भी ऐसा coin जिसके circulating supply या total supply बहुत ज़्यादा होती है उस coin के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि वो बड़ी मात्रा में अपने coins को यहाँ पर बन भी करें इस coin की circulating supply भी ज़्यादा है total supply तो ज़्यादा है ही लेकिन उसी के साथ साथ इसने हाल फिलाल में 5 quadrillion baby dog coin बन कर दिये जिनकी value 10 million dollar के आसपास थी यानि 10 million से भी ज़्यादा लगबग 11.57 million dollar के आसपास थी और दोस्तो यह अपने आप में एक बहुत ही बड़ी value है यानि दोस्तो इतने बड़ी value में जल्दी से कोई भी coin burning concept नहीं चलाता है क्योंकि यहाँ पर सिधा सिधा burning concept चलाने का मतलब है कि जो इसके main admin है उन्हें यहाँ पर loss हो ना लेकिन उसके बावजूद भी baby dog coin को बड़ी मात्रा में नोंने बंड किया और दोस्तो यह बहुत ही ज़्यादा सराहनिया चीज़ है वही पर दोस्तो बाइनेंस के बारे में बात की जाए बाइनस और वजीरेक्स बहुत जल्दी baby dog coin को अपने एक्सचेंज पर launch कर देंगे यानि दोस्तो आने वाले समय में baby dog coin और भी जलवा बिखानने वाला है वही पर दोस्तो अगर baby dog coin के work की बात की जाए बेबी dog coin के जह अर्ली holders हैं उनहें एक थोड़ा सा फाइदा यह भी है कि बेबी dog coin में जितनी transactions होती हैं उन सभी transaction का 5% जो काटकर distribute कर दिया जाता है सभी holders में यानि दोस्तो इस समय पर baby dog coin के जितने भी holders हैं और जो भी transactions daily basis पर baby dog coin में होती हैं उन सब ही transaction का 5% काट कर baby dog coin के जो holders हैं उनमें divide कर दिया जाता है उन्हें बार दिया जाता है इस तरह से पड़े बड़े भी आपके baby dog coin जो है जाए वो किसी exchange पर आपने hold किये हुए है जाए wallet में वो वहाँ पर बढ़ते रहेंगे और दोस्तो यह आपके लिए एक बहुत ही बड़ी passive income के chances हैं इसी के साथ साथ अगर baby dog coin के transactions के बारे में बात की जाए तो दोस्तो baby dog coin के transaction है वो सिभा इन्हों dog coin के comparison में बेहद सस्ता है और दोस्तो इसकी speed भी काफी जाता है यही कारणे कि आने वाले समय में बहुत सारे merchants भी baby dog coin को as a payment method accept कर सकते हैं और दोस्तो इसके साथ-साथ baby dog coin अपना डेविट कार्ड भी लोंच करने जा रहा है वहीं पर दोस्तों आपको पता ही है कि लोन मस्क ने भी कई बार baby dog coin को प्रमोट किया है यह सारी के सारी सीजे मिलकर baby dog coin को तो बनाती है दोस्तो बहुत ज्यादा positive वहीं पर दोस्तों अगर इसके प्राइस के बारे में बात की जाए तो इसके प्राइस से पहले अभी भी 80 लगे हुए है हाँ थोड़ी सी बात यह है कि इसकी जो टोटल सप्लाई यह वो 420 quadrillion है और इसकी दोस्तो circulating सप्लाई है वो भी बहुत ज्यादा है उसके बावजूद भी अगर इसका market cap देखा जाए तो दोस्तो 1.2 million holders के हैं लेकिन उसके बावजूद भी इसका market cap अभी भी बहुत ज्यादा नहीं है 626911824 इसका market cap है और दोस्तो market cap रंक है इसकी 148 इस तरह से दोस्तो इसके market cap के हिसाब से देखा जाए तो अभी अगर 100 गुना भी ये coin बढ़ जाए तब भी दोस्तो इस coin के लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी इस coin ने अभी तक तो सिर्फ 43 गुना का ही profit देया है लेकिन दोस्तो आने वाले समय में ये coin जो है आपको long term में काफी अच्छा profit भी दे सकता है यानि दोस्तो long term के लिए अगर इस coin को अभी भी आफ फोल्ड करते हैं अभी भी खरीते हैं तो दोस्तो long term के लिए coin काफी फायदे का coin साभित हो सकता है लेकिन दोस्तो संभाल कर यानि दोस्तो यहाँ पर इस समय पर हालांग की जिस condition में बढ़ा हुआ है और पिछले एक महिनी से जिस तरह से बढ़ रहा है लगता तो ऐसे है कि इस coin का price अभी काफी बढ़ेगा यहाँ से लगबत 10 गुना तक का profit और देगा उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर down जाते price थोड़ा सा बढ़ा हुआ भी है यानि दोस्तो समभाल कर अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा आप sot term में profit नहीं देख रहे हैं केवल long term में ही profit देख रहे हैं यानि दोस्तो लोग term में एक ऐसा coin जो कि long term में आपका 100% profit दे ही दे तो दोस्तो बेबी dog coin को यहाँ पर आप एक वहत्रीन कोईन साबित हो सकता है लेकिन इसी के साथ साथ मैं अगर बात करूं तो बेबी डोग कोईन के अलावा बेबी डोग कोईन तो एक चीज है पाई डॉलर देश डॉलर बीच डॉलर पचास डॉलर जितने का भी आप खरीदना चाहते हैं इसके लिए इस वीडियो अमाउंट अंकरना बहुत ज़्यादा ज़रूई है तो दोस्तो इसके लिए मैं आपको बता दूँ यहाँ पर स्क्रिंशोट्स में आप देख सकते हैं जिन लोगों ने चार से पांच महीने पहले इस सिस्टम के साथ काम करना सुरू करा था वो दोस्तों अगस्त तक जाते तो दोस्तो नवंबर में यह अर्णिंग और पी ज़्यादा बढ़ चुकी थी पूरे एक्टोबर में भी दस जार से बीस जार डोलर डेली बेसेश पर और दोस्तो टोटल अगर बात करूं यह अर्णिंग मैं दिखा रहा हूं दोस्तो नवंबर के मन्त की 10 लैक डोलर 8-9 क डोलर यानि दोस्तों आप देख सकते हैं यहां पर कि लगबग 12-13 करोड इंडियन रुपी में सिर्पास इच्छा महिने में सिर्फ 100 डोलर या 120 डोलर के इंवेस्टमेंट से शुरू करके एक बहितरीन अपॉर्चुनिटी यह वाइनस जो की दुनिया की सबसे बड़ी मैं एक्सेंज है उसी का यह प्लैटफॉम है बाइनस ओटो ट्रेडिंग तो दोस्तों बाइनस ओटो ट्रेडिंग बेबी इनू क्वाइन एंड सीविनू क्वाइन के कॉम्बिनेशन से अगर आपको आने वाले स्था में बहुत ही चोटे मोटे इंवेस्टमेंट से एक बिग बाइनस ओटो ट्रेडिंग वहाँ पर जो लिंक है उस लिंक पर क्लिक करके साइन अप करें बाइनस ओटो ट्रेडिंग के साथ साइन अप करने के बाद वहीं पर आपको एक वीडियो मिलेगी इसी मैसेज के उपर की तरफ टेलिग्राम चैनल में जिसमें पूरी डिटेल द दे दिया है तो कि दोस्तों बहुत ही महत्पून एक्षेंज है और आने वाले समय में आपको काफी मतल्द करेंगी तो दोस्तों एक्षेंज पर भी जरूर आप साइन अप कर सकते हैं इस वीडियो डिसक्रिप्शन देगा लिंक से तैंक दोस्तों अलदी वैरी बेस चैनल को स सब्सक्राइब करें साथ इस वीडियो का लाइक और शेयर करना ना भूले इस वीडियो डिसक्रिप्शन देए टेलिग्राम चैनल को जोईन करके बाइनेंस ओटों ट्रेडिंग पर साइन अप करके यहां से डेली बिस्स पर आनिंग करना ना भूले तैंक यू